आपके सामने है class fifth English Ratna Sagar lesson number nine, Tenali paints a horse, यानी तेनाली ने एक हॉर्स की तस्वीर बनाई। चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं, पर चैप्टर की स्टार्टिंग में तेनाली रमन के बारे में दिया हुआ है। तेनाली रमन विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय के दरबार के एक पोइट और जेस्टर थे। पोइट मतलब एक कवि थे और जेस्टर मतलब जो अपनी हरकतों से, अपनी चालाकियों से, अपने जोक सुनाकर लोगों का मनोरंजन करता है। ये अपनी चालाकी और बुद्धिमानी के लिए मशहूर थे। इन्हीं के एक नाटक, एक नाटक जिनकी जिस नाटक से हमें इनकी चतुराई का पता चलेगा, वो नाटक अब हम पढ़ने वाले हैं। इस नाटक के कैरेक्टर हैं कृष्णदेव राय, यानी राजा कृष्णदेव राय। इनके दरबारी जिनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं ये है तेनाली रमन, बहुत चालाक और बुद्धिमान इंसान। फिर है first courtier, second courtier. Courtier मतलब होता है एक दरबारी। तो यहाँ पर चार दरबारियों की बात होगी। तो कहानी को शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत में दिया गया है कि एक दिन राजा कृष्णदेव राय और उसके दरबारी एक आर्टिस्ट को उसकी पेंटिंग करते हुए देख रहे थे। राजा और सभी दरबारी उस पेंटिंग से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए। हालाँकि उन्हीं में से एक दरबारी तेनाली रमन इससे खुश नहीं था। राजा ने कहा, राजा ने कहा कि ये सच में बहुत सुंदर पेंटिंग है, मुझे तो यहाँ पर विलेज का जो सीन है वो देखकर बहुत ज़्यादा शांति महसूस हो रही है। तुम सच में एक टैलेंटेड आर्टिस्ट हो। ये पकड़ो आपका एक सोने से भरा हुआ एक बैग, और हमें बड़ी ही खुशी होगी अगर आप हमारे दरबार में रुकें और ऐसी ही सुंदर पेंटिंग्स बनाते रहें। तब आर्टिस्ट अपनी तारीफ सुनने के बाद कहता है राजा से कि राजा जी, योर हाइनेस, कि महाराज आप सच में बहुत दयालु इंसान हैं और मुझे इस बड़ा ही सम्मान लगेगा अगर आ, मैं आपके लिए इस तरीके की पेंटिंग्स दोबारा से बनाऊं। फिर तेनाली रमन, तेनाली रमन कहता है कि मुझे तो लगता है कि ये जो पेंटिंग है ये ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक है, उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। तब राजा कहता है कि तुम ऐसा कह सकते हो, कह, तुम ऐसा कैसे कह सकते हो कि ये, मुझे तो लगता है कि ये तो एक सच में एक लवली परफेक्टली पेंटिंग है, बहुत ही सुंदर पेंटिंग है। तब तेनाली राम कहता है for one thing whether where is the other side of this two man, कि एक चीज़ बताओ कि इसमें इंसान, ये जो दो आदमी आपको दिखाई दे रहे हैं तस्वीर में, इनका दूसरी तरफ का हिस्सा कहाँ है? इनका तो सिर्फ राइट साइड ही दिख रहा है। और दूसरी बात तो ये है कि जो काऊ बनाई हुई है उसका तो चेहरा ही नहीं है। राजा कहते हैं तुम कैसे परेशान करने देने वाले एक इंसान हो, ठीक है, कि तुम कैसे परेशान करने वाले एक बेवकूफ़ इंसान हो। हर अब हर चीज़ जो है पेंटिंग में नहीं दिखाई सकती, सिर्फ आप उन पेंटिंग्स की कल्पना कर सकते हो, उन मिसिंग पार्ट्स की। तब तेनाली राम, तेनाली रमन कहता है कि मैं शर्त लगा सकता हूँ कि मैं इससे ज़्यादा पे, अच्छी पेंटिंग कर सकता हूँ।
तब राजा कहते हैं, ठीक है, मैं तुमसे शर्त लगाता हूँ, एक बैग तुम्हें एक सोने से भरा हुआ बैग दूँगा अगर तुम अच्छी पेंटिंग करते हो। मैं तुम्हें पेन पेंट्स और पेपर दे देता हूँ और तुम्हें दरबार में आने के लिए, दरबार में ना आने के लिए एक महीने की छुट्टी भी देता हूँ कि एक महीने की छुट्टी तुम्हें एक तस्वीर बनाने को मिलेगी और एक महीना ख़त्म होने के बाद तुम अपनी पेंटिंग हमें दिखाने लाओगे। अगर तुम्हारे कहे बताने के मुताबिक अगर वो पेंटिंग आधी भी अच्छी लगी तो मैं वादा करता हूँ सोने से भरा हुआ बैग मैं तुम्हें दे दूँगा और एक आर्टिस्ट का किंग के टाइटल से तुम्हें नवाजूँगा। तब तेनाली रमन कहते हैं कि मैं राज़ी हूँ इस बात पर और मैं आख एक महीने बाद अपनी पेंटिंग्स यहाँ पर सभी को दिखाने के लिए लेके आऊँगा। तभी जितने भी दरबारी वहाँ दरबार में बैठे हुए थे सभी मुस्कुराने लगे, हंसने लगे और वो जानते थे कि तेनाली रमन इतनी अच्छी पेंटिंग नहीं कर सकता। तब तेनाली रमन भी उनको देखकर बड़ा ही गुस्सा हुआ और बड़बड़ाते हुए वहाँ से दरबारियों की तरफ बड़ा बड़बड़ाते हुए वहाँ से चला गया। फिर उसके जाने के बाद पहला दरबारी कहता है कि ये सच में एक मुसीबत में पड़ चुका है और मैं भी देखना चाहता हूँ और सॉरी मैं भी एक सच में एक मुसीबत में पड़ चुका है और ये तो अपने आप को दुनिया का सबसे स्मार्ट पर्सन समझता है। तो दूसरा दरबारी बात सुनकर कहता है कि he he has sorry he has really painted himself in a corner, कि सच में इसने तो अपने आप को एक परेशानी वाली सिचुएशन में स्थिति में फंसा लिया है और मैं भी ये देखना चाहता हूँ कि ये कैसे इस मुसीबत से मुसीबत से बाहर निकलता है। राजा कहते हैं कि मुझे ऐसा नहीं लगता, ये सच में एक चालाक इंसान है। तेनाली रमन को बता रहे हैं कि राजा कह रहे हैं तेनाली रमन से कि तेनाली सच में एक चालाक इंसान है। एक महीना पा बीत जाता है, सभी दरबार बड़ी उत्सुकता से तेनाली रमन की उस पेंटिंग को देखने का इंतजार कर रही हैं, मुस्कुरा रही हैं और एक दूसरे से फुसफुसा कर बातें कर रही हैं। राजा कहते हैं सभी से, राजा कहते हैं कि और फिर राजा ने बोला कि वो अब आज कहाँ है, यानी तेनाली रमन कहाँ है, sorry what do we do today, कि तेन राजा पूछते हैं कि आज हमें क्या करना है। तो पहला दरबारी कहता है कि ये वो दिन है जब तेनाली रमन आपको अपनी पेंटिंग दिखाने के लिए लेकर आएगा। पर राजा कहते हैं लेकिन वो है कहाँ, वो तो बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है और अब लंच का भी टाइम हो चुका है, यानी खाना खाने का समय हो चुका है। दूसरा दरबारी कहता है शायद वो अपनी पेंटिंग को बनाने में बिजी है और ये भूल गया है कि वो उसके दिए हुए जो दिन है वो ख़त्म हो चुके हैं। तीसरा दरबारी कहता है हो सकता है कि वो इतनी अच्छी तस्वीर बनी हुई हो कि वो हमारे साथ इसको बांटना नहीं चाहता है। तब राजा कहते हैं कि ठीक है, अब हम और ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते, जाओ किसी को भेजो उसके घर और उसको बुलाने के, उसको कहो कि वो शर्त हार चुका है और उस सोने के सिक्के से भरा हुआ जो बैग का वादा किया था उसको भी। तो चौथा दरबारी दरबारी कहता है कि ये तो बिल्कुल भी फेयर नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है कि अगर वो हारा है तो उसे इसके लिए पेनल्टी भी देनी होगी, ठीक है। पेनल्टी यानी पनिशमेंट मिलेगी उसे एक तरीके की। उसे पेनल्टी के तौर पर दरबार में एक सोने से भरा हुआ बैग देना होगा। पहला दरबारी कहता है हाँ मैं भी इस बात से राजी हूँ, उसे पेनल्टी तो भुगतनी ही पड़ेगी, इसकी जो पनिशमेंट है, सज़ा, वो तो देनी भुगतनी पड़ेगी। तीसरा दरबारी करता है, कहता है आह देर ही इज़, देखो वो वहाँ पर है, ऐसा लग रहा है कि वो जैसे कि वो उसे उस तस्वीर को ला रहा है, पर लेकिन वो तस्वीर तो किसी कपड़े से ढकी हुई है। तेनाली रमन दो लोगों के साथ उस पेंटिंग को लेके आता है जो एक कपड़े से ढकी हुई थी। तभी तेनाली राम, तेनाली रमन जेस्टर्स यानी इशारों से, हाथों के इशारों से दोनों लोगों को कपड़े को हटाने के लिए कहता है। जब कपड़ा हटाते हैं तो वहाँ पर एक एम्प्टी कैनवास था, यानी वो तस्वीर जहाँ पर तस्वीर बनाई जाती है वो बिल्कुल खाली थी। अब ये इस पेंटिंग पर कुछ बस कुछ लाइनें बनी हुई थी, जैसे कुछ few strokes of black, black colour की कुछ लाइनें बनी हुई थी राइट साइड में, और नीचे हरे रंग की कुछ लाइनें बनी हुई थी। तेनाली रमन कहता है गुड आफ्टरनून सर, यानी राजा से कह रहा है तेनाली रमन कि गुड आफ्टरनून सर, देखो कितनी सुंदर घोड़े की पेंटिंग बनाई है मैंने, सच में ये कितनी शानदार एक घोड़े की पेंटिंग है जिसके सिर पर सितारे बने हुए हैं। देखो इसका जो लेदर का सैडल है, सैडल यानी जिस पर पैर रखकर घोड़े पर बैठा जाता है, पैर रखकर ऊपर चढ़ा जाता है और बैठा जाता है, तो उसको बताया कि इसकी सैडल भी कितना शानदार है, उस पर भी पॉलिश की गई है। हम्म, सच में एक इतना शानदार तो मैंने कभी नहीं देखा था। तब राजा कहते हैं कि ये क्या है, ये क्या है जो तुमने बनाया है, मैं मुझे तो घोड़ा कहीं भी नहीं दिखाई दे रहा, तुम तो ऐसे इंसल्ट कर रही हो, तुम मुझे बेवकूफ़ बनाना चाहते हो, इस तस्वीर में तो कुछ भी नहीं है, ये तो खाली कैनवास है। तब तेनाली रमन कहता है राजा से कि, कि well you were the one who told me that you have imagination, your imagination when you look at the painting. कि सच, uh, तेनाली रमन राजा से कह रहे हैं कि आप ही वो एक पर्सन इंसान है जिन्होंने मुझसे ये कहा था कि आ, किसी भी इंसान को कल्पना करनी चाहिए जब वो पेंटिंग को देख रहा हो। आप जो भी बचा हुआ हिस्सा है घोड़े का उसकी आप कल्पना कर सकते हैं। वो घास खा रहा है, एक हरी भरी जो घास आपको दिख रही है, इस सब की कल्पना कीजिए। और इसके कोने में जो टेल है वो आप देख ही सकते हैं, उसकी पूंछ आपको इस कॉर्नर में देख ही सकते हो। यहाँ पे तस्वीर में भी देख रहे हैं, यहाँ पर इसको ये पूंछ बता रहा है और ये घास बता रहा है। तो कहते हैं कि आप इसकी पूंछ भी देख सकते हो जो कॉर्नर में निकली हुई है। तब राजा तेनाली रमन को कहता है यू आर रास्कल, तुम सच में एक नटखट इंसान हो, तुमने तो मुझे अपने, तुम तो उन्होंने तो साबित कर दिया कि तुम हम सबसे ज़्यादा चालाक हो। अपने मिनिस्टर को आदेश देते हुए कहते हैं कि मिनिस्टर्स यानी मंत्रीगण, सोने से भरा हुआ बैग कहाँ पर है? सोने से बैग भरा हुआ बैग लेके आओ, इस, उस बैग को तेनाली रमन को दो। इसने साबित कर दिया कि ये हमारे साम्राज्य का सबसे चालाक इंसान है। ऐसा कहने के बाद ये कहानी यहीं पर ख़त्म होती है और आपको भी पता चल गया कि तेनाली रामन कितना चतुर इंसान था, उसने किस तरीके से अपनी बात को रखा और अपने आप को साबित किया। कहानी खत्म होती है। वीडियो अच्छी लगी है या एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना। Thank you, have a nice day, bye bye. Question answer और एक्सरसाइज आपको जल्द ही इसी चैनल पर मिलने वाले हैं, जहां से आप क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज कर पाएंगे। और साथ में आपको अगर दूसरे चैप्टर्स का एक्सप्लेनेशन देखना है तो उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो फिर एक बार और कहना चाहूँगा, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना। Thank you, have a nice day, bye bye.